Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, automobile से जुड़ा हुआ तीन इंपॉर्टेंट सवाल है। पहला सवाल ये है कि जब हम कहते हैं कि इस गाड़ी में 110 CC का इंजन लगा हुआ है, किसी में 250 CC का, किसी में 350 CC का इंजन लगा हुआ है, तो इंजन के CC से हमें क्या पता चलता है, ये मैं आपको अभी प्रैक्टिकली बताने वाला हूँ। दूसरा सवाल ये है कि बहुत बार क्या होता है कि जब कार के इंजन्स की बात होती है तो वहाँ पे हम कहते हैं कि कार में दो लीटर का इंजन है, किसी में साढ़े तीन लीटर का इंजन है, किसी में छः लीटर का इंजन है, तो लीटर से हमें क्या पता चलता है। और जो तीसरा सवाल है वो ये है कि जब ये कहा जाए कि इस गाड़ी में दो लीटर के फोर सिलेंडर इंजन का यूज़ किया गया है, तो उस टाइम पे जो एक सिलेंडर है वो कितने लीटर का होगा, वो कितने CC का होगा। तो इन तीनों ही सवालों का जवाब आपको डिटेल में इस वीडियो में मिलने वाला है, तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। अब फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग CC की बात करते हैं। तो देखिए, CC का फुल फॉर्म होता है Cubic Centimeters, और हमें इससे यानी कि CC से हमें ये मालूम चलता है कि इंजन के सिलेंडर के अंदर में Displacement कितना है। अब मैं आपको ये प्रैक्टिकली समझाने वाला हूँ। देखिए, हर एक इंजन होता है, वहाँ पे सिलेंडर्स का यूज़ किया जाता है, किसी में एक सिलेंडर, किसी में दो, किसी में चार, किसी में छः, इस तरह के सिलेंडर का यूज़ किया जाता है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपको जो सिलेंडर ब्लॉक है उसमें सिलेंडर आपको दिखाई दे रहा होगा। अब देखिए, CC हम लोग को क्या बताता, मैं आपको ये समझाता हूँ। तो इसी सिलेंडर के अंदर में क्या होता है, ये जो हमारा पिस्टन है, ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो पिस्टन है वो कुछ इस तरह से इस सिलेंडर के अंदर में लगा हुआ होता है, और ये जो सिलेंडर है इसके अंदर में इस पिस्टन का अप एंड डाउन मूवमेंट होते रहता है, ठीक है, इसका रेसिप्रोकेटिंग मोशन होते रहता है। अब मैं पिस्टन को साइड कर देता हूं ताकि आपको CC को समझने में आसानी हो, ठीक है। अब देखिए, इस सिलेंडर के अंदर में एक ऐसा पॉइंट होता है जिसे हम लोग Bottom Dead Centre कहते हैं, यानी कि ये एक ऐसा पॉइंट होता है जिससे कि पिस्टन और नीचे मूव नहीं कर सकता है। तो एक होता है Bottom Dead Centre, और वहीं तरफ ऊपर में ये एक ऐसा पॉइंट होता है जिससे कि पिस्टन और ऊपर मूव नहीं कर सकता है, उसे हम लोग Top Dead Centre कहते हैं। और जो पिस्टन का ऊपर और नीचे जो मूवमेंट होते रहता है वो इसी Bottom Dead Centre और Top Dead Centre के बीच में होता है। अब ये जो Bottom Dead Centre और जो Top Dead Centre है, इनके बीच का जो भी एरिया यहाँ पे है, जो भी एरिया है, वो हमें बताता है कि इंजन का ये जो सिलेंडर है वो कितने CC का है। बेसिकली जो CC होता है, जो Cubic Centimeters होता है, उससे हमें वॉल्यूम के बारे में पता चलता है।
Volume को अगर हम लोग Hindi में कहें तो वॉल्यूम का मतलब होता है आयतन, ठीक है। तो यानी कि हम लोग को CC से ये मालूम चला कि piston को अप एंड डाउन मूव करने के लिए इंजन के सिलेंडर के अंदर में कितना एरिया अवेलेबल है, कितना वॉल्यूम अवेलेबल है। अब कई बार इसी सेम CC का जो हमारा फॉर्मूला है उसे दूसरे तरह से बताया जाता है। मैं आपको बताऊं कि आप ऐसा भी कह सकते हो कि इंजन के CC से हम लोग को ये मालूम चलता है कि जो एयर और जो फ्यूल है जो कि इंजन के सिलेंडर के अंदर में आया है, उस एयर फ्यूल के मिक्सचर को जो रेशियो है उसे कंप्रेस करने के लिए जो एरिया होता है उसको भी हम लोग CC कहते हैं। बात एक ही है, दोनों का फॉर्मूला मतलब डेफिनेशन अलग अलग है, लेकिन मतलब यही चलता है हम लोग को CC से कि कितना वॉल्यूम इंजन के सिलेंडर के अंदर में piston के मूवमेंट के लिए अवेलेबल है। इससे हम लोग को CC के बारे में पता चल जाता है। अब फ्रेंड्स, अगर आप ये जानना चाहते हो कि आप खुद से कैसे किसी भी इंजन के CC को निकाल सकते हो, अगर आप आपके पास भी कोई गाड़ी है तो आप खुद से अपनी गाड़ी का भी इंजन का CC निकाल सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसके ऊपर मैं डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस वीडियो को जरूर से देखें। अब हम लोग दूसरे सवाल के ऊपर में आते हैं। अब कई बार क्या होता है कि जो कार का इंजन होता है उसे हम लोग लीटर में बताते हैं कि दो लीटर का इंजन है, चार लीटर का इंजन है। तो बेसिकली बहुत आसान लफ्ज़ों में मैं आपको बताऊं तो लीटर का मतलब होता है कि एक लीटर का मतलब एक हज़ार CC, यानी कि एक हज़ार Cubic Centimeter. तो अगर आपको ये सुनने को मिले कि एक लीटर का इंजन है, आप समझ जाओ कि एक हज़ार CC का इंजन है, ठीक है। अगर दो लीटर तो दो हज़ार CC, चार लीटर है तो चार हज़ार CC का इंजन है। अब जो तीसरा सवाल है वो ये है कि कई बार ये सुनने को मिलता है कि इस गाड़ी में चार सिलेंडर का यूज़ किया गया है और दो लीटर का इंजन की कैपेसिटी है, इंजन का जो Displacement है वो दो लीटर का है। मैं आपको बताऊं कि पहली बात तो दो लीटर का मतलब हो गया दो हज़ार CC, ठीक है। जब आप दो हज़ार को चार से यानी कि चार सिलेंडर तो चार से डिवाइड करोगे तो आपको ये मालूम चल जाएगा कि उस गाड़ी का जो इंजन है उसमें जो एक सिलेंडर है उसकी कैपेसिटी है पाँच सौ CC और पाँच सौ CC का चार सिलेंडर का यूज़ किया गया है। इससे जो टोटल हो गया वो हो गया दो हज़ार CC या फिर हम लोग बोल सकते हैं दो लीटर। तो फ्रेंड्स, इंजन का CC और लीटर से रिलेटेड एक वीडियो था जो का बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि CC से हम लोग को क्या मालूम चलता है, लीटर से हम लोग क्या मालूम चलता है। I am sure आज की इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपका ये डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.